Welcome back to my channel. So आज मैं आपको Elephant Apple की चटनी बनाने की recipe दिखाऊंगी, जिसके लिए आपको चाहिए Elephant Apple. इसको आपको थोड़ा आग में लो फ्लेम में उसे रोस्ट करना है, जस्ट थोड़ा ही, ज़्यादा नहीं करना है। जैसे मैं कर रही हूँ आपको भी वैसे ही करना है। आप देख सकते हैं। तो इसको आप लोग आप जब ये एक साइड से थोड़ा रोस्ट हो जाएगा तो उसे आपको पलट के दूसरा साइड में रोस्ट होने देना है। आप देख सकते हैं मैं जिस तरह से कर रही हूँ आपको भी उसी तरह से करना है। आप इसे बिना रोस्ट करके भी बना के खा सकते हैं चटनी, बट मैं प्रेफर करती हूँ थोड़ा रोस्ट करके ही। तो इसमें इसके लिए आपको चिली को भी रोस्ट करना होगा। तो पहले मैं Elephant Apple को रोस्ट कर रही हूँ, उसके बाद में मैं चिल्ली को भी रोस्ट करूँगी। इसे आपको पलट पलट के तो रोस्ट होने देना है, ज़्यादा नहीं, जस्ट हल्का से ही करना है आपको। तो ये रोस्ट हो गया, तो मैं इसे निकाल के रख रख रही हूँ। बी केयरफुल क्योंकि गर्म होता है ना। I don't have that चिंता नहीं है मेरा साथ में जिससे इसे निकालने के लिए, इसलिए मैं इसे मैं अपने हाथ से ही कर रही हूँ। तो अभी तो अभी मैं इसमें चिली रोस्ट करूँगी। इसके लिए आपकी आ, आपके ऊपर है आपको कितना चिल्ली लेना है। तो मैं तो बहुत स्पाइसी खाती हूँ तो मैंने चिल्ली ज़्यादा लिया है, तो इसे भी लाइटली रोस्ट करूँगी। तो आप देख सकते हैं ये रोस्ट हो रहा है। तो इसे आपको घुमा घुमा के रोस्ट करना है, जिस जिससे कि ये ज़्यादा ना जले। इसी तरह आपको करना है जिस तरह से मैं कर रही हूँ। इसे आपको लो फ्लेम में ही करना है, ज़्यादा हाई फ्लेम होने से जल जल जाता है ये, इसलिए आपको लो फ्लेम में इसे रोस्ट करना है। तो ये रोस्ट हो चुका है, तो मैं इसे अभी अलग कर रही हूँ, निकाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने रोस्टेड हुआ चिल्ली को निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं मैं क्या क्या ले रही हूँ। तो मैं सबसे पहले इसमें नमक ले लूँगी, उसके बाद रोस्टेड चिल्ली, उसके बाद हमें लहसुन लेना है, उसके बाद ये है हरा धनिया, इसे आपको अच्छी तरह से पीसना है। पहले Elephant Apple आप अगर डालेंगे तो पीस नहीं पाओगे अच्छी अच्छी तरह से इसे, इसलिए आप अच्छी तरह से पीसना है। तो ये पीस चुका है तो मैं अब इसमें Elephant Apple डालूँगी। इसे भी अच्छी तरह से पीसूँगी। बी केयरफुल क्योंकि नहीं तो आग में भी लग सकते हैं ना पीसते समय में, इसलिए इसे अच्छी तरह से आप केयरफुल होके पीसिए। तो ये अभी चटनी रेडी होने वाला है। अच्छी तरह से पीस चुका है। पूरा ये ग्राइंड तो नहीं होगा क्योंकि इसमें फाइबर्स होते हैं ना ये तो इसलिए इस तरह का ही होगा। तो अब ये हो चुका है, आप देख सकते हैं। और मैं अभी इसे प्लेट पे निकालूँगी। खाने में बहुत टेस्टी होता है। वाह it's ready now. तो आप इसे राइस के साथ में भी खा सकते हैं। आप इसे इसे भी खा सकते हैं। Thank you for watching.